हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि दोस्तों मैंने कुछ दिन पहले एक कम्युनिटी पोस्ट किया था जिसपे मैं अपना Stan का seven R version two Sharpy sell के लिए रखा था। तो आप में से काफ़ी सारे भाइयों का काफ़ी दिन से कमेंट आ रहा है कि भाई आप अपना Stan का Sharpy जो न्यू लिए थे उसको क्यों सेल कर रहे हैं, और Stan का Sharpy हमको लेना है तो क्या Stan का Sharpy लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, Stan का Sharpy क्या अच्छा है, ख़राब है, आपने Sharpy क्यों सेल कर रहे थे, आपको क्या प्रॉब्लम हुआ Sharpy के अंदर। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम इसी सारे टॉपिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं। और बाकी दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो भाई दबा के सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे चैनल का क्या हाल है कि जितने लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग वीडियो देख रहे हैं, और यार मतलब बहुत ही कम लोग सब्सक्राइब करके रखे हो। तो भाई दबा के सब्सक्राइब करो, आपका भाई आप लोगों के लिए बहुत ही जल्द एक गिववे लेके आने वाला है। तो भाई चैनल को इसीलिए बोल रहा हूँ सब्सक्राइब करो, क्योंकि गिववे का आपको सारा अपडेट और सिर्फ डिटेल्स वीडियो आपसे मिस ना हो। क्योंकि दोस्तों हो सकता है जो चीज़ मैं आप लोगों को गिफ्ट कर रहा हूँ वो आप में से किसी एक का ही हो या फिर आपका हो जो आप लोग देख पा रहे हो। तो उसमें क्या है, देखिए दोस्तों किसी भी एक रैंडमली बंदे को वो गिववे का जो प्रोडक्ट है वो आप में से किसी एक बंदे को दिया जाएगा। इसलिए बोलता हूँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करके रखो और हर वीडियो को देखो, क्योंकि किसी भी वीडियो में दोस्तों गिववे आ सकता है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं Sharpy का पूरा डिटेल्स। तो सबसे पहले बात करता हूं दोस्तों कि मैं अपना Sharpy क्यों निकाल रहा था। देखो भाई क्या है, मैं Stan का सेवन are we to जो नया वर्जन आया है वो Sharpy मैं जनवरी में एक पेटी लिया था, ठीक है। अब दोस्तों मेरे को क्या है टेन आर Sharpy लेना था, इस वजह से क्या है मैं अपने उस Sharpy को निकाल रहा था ताकि मेरे को टेन आर दो पेयर Sharpy लेना था। इसके बाद दोस्तों क्या हुआ कि मेरे पास जो बजट है, बजट टेन आर का नहीं हो पाया और वो Sharpy का सही रेट भी मेरे को मतलब नहीं निकालना चाहता था। एक मन था कि निकाल दूं, फिर लगा कि ना निकालूं। इसके बाद दोस्तों मैं क्या किया कि एक और पेयर सेवन are का वर्जन टू Sharpy ले आया और मैं वो Sharpy sell नहीं किया। तो अभी आप लोग दोस्तों ये फुटेज में देख पा रहे होंगे कि आपको यहाँ पे दोनों ही पेयर Sharpy रखा हुआ मिल जा रहा है, क्योंकि दोस्तों Stan का Sharpy बहुत ही अच्छा है। तो मैंने सोचा चलो टेन आर नहीं अगर ले पा रहा हूँ तो सेवन are ही एक पेटी और ले आता हूँ, तो अभी अपने पास सेटअप में चार Sharpy हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों सेटअप में क्या है, दो Sharpy लगाने से उतना मतलब माहौल नहीं बन पाता। वहीं अगर आप अपने सेटअप में चार Sharpy, छः Sharpy, आठ Sharpy, दस Sharpy लगाते हो तो सेटअप अलग ही दिखता है, एक प्रोफेशनल लेवल का सेटअप दिखता है और लगता है कि हाँ सेटअप में अच्छा खासा लाइटिंग हुआ है। इस वजह से दोस्तों क्या है, मैं अपना Sharpy नहीं निकाला, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख ही लिए कि मेरे पास जो है अब दो पेयर Sharpy हो गया, अब मैं एक पेयर और अभी लेने के चक्कर में हूँ।
ताकि आपके भाई के पास दोस्तों तीन तीन पेयर सारफी हो जाए। और बहुत ही जल्द दोस्तों मैं अपना सेटअप रिवील का वीडियो बनाने वाला हूं, जो कि आप में से बहुत से भाई कमेंट कर रहे थे कि भाई आप अपने सेटअप में क्या चलाते हो, आप लोग दिखाओ। तो दोस्तों सारा कुछ वीडियो अब आने वाला है रेगुलर, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको रेगुलर एक से एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पे देखने को मिलेगा Dj Kashish पे। ठीक है, ये दोस्तों एक चैनल नहीं हमारा फैमिली है, तो इस फैमिली में आप लोग भी सदस्यता जल्दी जल्दी सब्सक्राइब का बटन दबा के लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों बात हो गई कि मैं सारफी क्यों निकाल रहा था, नहीं निकाल रहा था, इसका मैंने आप लोगों को बता दिया। अब बात करते हैं दोस्तों कि स्टैंड का सारफी लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, देखिए अगर ऑल ओवर इंडिया देखा जाए तो सारफी के मामले में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड है वो दोस्तों स्टैन है, क्योंकि दोस्तों जितने भी बड़े बड़े प्रोफेशनल सेटअप में सारफी यूज़ होते हैं, अगर आप लोग देखेंगे तो वहाँ पे क्या है, स्टैन का ही सारफी यूज़ होता है, चाहे वो सेवन are हो, टेन आर हो, ट्वेल्व are हो, फिफ्टीन are हो, सिक्सटीन are हो दोस्तों, बाकी वहाँ पे ज़्यादातर यूज़ में स्टैन का ही सारफी का यूज़ लिया जाता है। बाकी दोस्तों मेरे ए, कुछ दिनों पहले क्या है, जब ये सारफी जब मैं फर्स्ट वाला पेटी जब नया लेके आया था तो उसमें क्या हो रहा था पता नहीं, उसी के साथ ऐसा हो रहा था कि जब मैं सारफी चलाता था तो दो बुकिंग तीन बुकिंग हुआ, इसके बाद दोस्तों मेरे सारफी का जो है लैंप, एक सारफी का लैंप ख़राब हो गया, तो दोस्तों मैंने उसका लैंप रिप्लेस किया। इसके बाद दोस्तों फिर मैंने काफ़ी दिन तक काम किया, फिर मेरा एक सारफी का लैंप ख़राब हो गया, जिसके बाद दोस्तों मैंने आप लोगों को लैंप चेंज करना सिखाया था उसी वीडियो पे। तो ऐसा कुछ था दोस्तों मेरे साथ सीन। इसके बाद दोस्तों जैसे ही दोनों सारफी का मैंने लैंप चेंज किया तब से सारफी बिल्कुल रफ एंड टफ चल रहा है, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो ठीक है दोस्तों, स्टैंड की सारफी बहुत ही अच्छी है। आपका अगर बजट है, कम बजट है तो दोस्तों जैसे fifty one thousand, fifty two thousand अभी स्टैंड का सेवन are का रेट चल रहा है वर्जन टू का। तो दोस्तों मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि भाई आप सेवन are ना लेके टेन are low. Ten are का लगभग फिफ्टी एट थाउजेंड प्राइस चल रहा है, तो आपको चार पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये अगर आप बढ़ा के लेते हो तो आपको टेन are Sharpy मिल जा रहा है येलो बॉक्स वाला। तो ऐसा कुछ सीन था दोस्तों आपके भाई के साथ। और स्टैंड की सारफी दोस्तों, स्टैंड की सारफी हो गई, पार लाइट हो गई, स्टैंड ब्रांड ही इतना अच्छा है कि उसका प्रोडक्ट ही सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और स्टैंड की सारफी ज़्यादातर सक्सेस है डीजे या फिर लाइव प्रोग्राम में। इसलिए दोस्तों अगर आप स्टैंड की सारफी लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ही लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि स्टैंड का सारफी बहुत ही अच्छा है। आपका भाई पर्सनल दोस्तों अब दो दो पेयर स्टैंड का सारफी चला रहा है, जल्द ही थ्री पेयर करने वाले हैं। तो क्या है दोस्तों, सेटअप में कहीं ना कहीं अगर आप लोग पैसा लगाते जाते हैं, सेटअप में अगर अपना क्वालिटी बढ़ाते जाते हैं तो आपके सेटअप का क्या है, क्वालिटी भी अच्छा इंक्रीज़ हो जाता है, आपका सेटअप भी दिखता है तो लोग क्या है आपके पास काम भी अच्छा आता है, बुकिंग्स भी अच्छे आते हैं। अगर आप जैसे सेटअप में अगर चेंजेस करते रहते हैं, और कुछ लोग जो है दोस्तों घिसा पिटा एक बार काम कर लेते हैं, इसके बाद उसी को घिसा घिसते पिटते रहते हैं, यानी कि साल साल चार चार साल, पाँच पाँच साल सेम ही सेटअप चलाते हैं तो उनके पास क्या है, वो क्वालिटी नहीं रह पाता है। लेकिन दोस्तों आप धीरे धीरे अपने सेटअप पे अपडेट भी करते जाते हो तो आपका सेटअप बहुत ही पॉपुलर होता है और आप एक नामी डीजे वाले बन जाते हो। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपको ऐसे इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो में। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।